Hello friends, good morning to all of you. चलिए फ्रेंड्स, हमारा जो सेशन है उसे हम कंटिन्यू करते हैं। जो हमारी इंग्लिश का सेशन चल रहा है ARTICLE का, आज हम ARTICLE के रिकॉर्डिंग लास्ट वीडियो लाएंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक पे विजिट कर जाएंगे। जो भी हमारा नेक्स्ट टॉपिक रहेगा, प्रीपोजिशन रहेगा या कोई भी टॉपिक रहेगा, उसके सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट रूल समझेंगे, उसके बाद इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नेक्स्ट टॉपिक के हम लगाएंगे। चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उन्हें करते हैं। इस चैनल में आपको jkssb class 4th रिकॉर्डिंग सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी। ये रहा फ्रेंड्स आपका फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन क्या दे रहा है वो, English is dash easy language. Option आपने जहां पे ARTICLE पिक करना है ए एन या द। इधर जो आपका ARTICLE यूज़ किया जाएगा वो ARTICLE एन यानी कि इंडेफिनेट ARTICLE यूज़ किया जाएगा, क्योंकि जो इजी वर्ड है it starts with a vowel sound इसकी आ रही है, जिसकी वजह से जहां पे जो ARTICLE एन का यूज़ किया जाएगा। आपको जो इसकी पीडीएफ होगी उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे जब आप टेलीग्राम को ज्वाइन करोगे वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आपको सारी जो भी अपलोडेड पीडीएफ है वो मिल जाएंगी। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ, copper is dash useful metal. इधर जो आपका सही क्वेश्चन रहेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे यूज़ किया जाएगा, क्योंकि जो यूजफुल वर्ड है इसकी जो साउंड आती है वो हमारी वर्णमाला के अकॉर्डिंग क से ज्ञ तक आती है। जब क से ज्ञ तक जिसकी साउंड आ रही है उसके साथ ARTICLE ए का यूज़ किया जाता है, जिसकी साउंड अ से अंग तक आती है उसके साथ ARTICLE एन का यूज़ किया जाता है, जहाँ पे ARTICLE ए का यूज़ किया जाएगा। आपको मैं इंपॉर्टेंट भी बात बता दूं, इस चैनल में आपको इंग्लिश के रिगार्डिंग, उसके बाद जीके की क्लास आपको शाम को 8 बजे, मैथ और रीजनिंग की दोपहर को 2 और 3 बजे कंटिन्यूसली बेसिस पे मिल जाती है। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ, dash Taj Mahal is dash monument symbolising love. इसका जो सही आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 16 का, जो ताजमहल है, ताजमहल से पहले आपका ARTICLE द का यूज़ किया जाएगा। The Taj Mahal is dash monument symbolising love. जो 16 है इसका जो सेकंड आएगा आपका A, the Taj Mahal is monument symbolising love. ठीक है, और चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ, there was dash accident near dash market this morning. जो एक्सीडेंट है, अब एक्सीडेंट से पहले आपका ARTICLE एन का यूज़ किया जाएगा, क्योंकि word starts with the vowel, जिसकी वजह से जहां पे एन आएगा, ठीक है, ए एन आएगा, एन आया यानी कि इसके साथ यही option number B, the accident near the market in this morning. ठीक है, मार्केट के साथ द इसलिए आया क्योंकि स्पेसिफिक बात कर रहा है, डेफिनेट बात कर रहा है, जिसकी वजह से जहां पे ARTICLE द का यूज किया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ, dash man who is bearing dash white cap is my neighbour. इसका जो सही आंसर रहेगा आपका option number C, यानी कि पहले नंबर द, उसके बाद a. The man who is bearing a white cap is my neighbour. पहले जो मैन की बात कर रहा है वो स्पेसिफिक बात कर रहा है, उसके बाद जो जिसने वाइट कैप पहनी है। जब स्पेसिफिक यानी कि डेफिनेट हो उसके साथ ARTICLE द, और इनडेफिनेट जहाँ पे वाइट कैप्स बहुत सारी हो सकती हैं जिसकी वजह से ARTICLE ए का यूज़ किया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। Dash doctor says it is dash hopeless case. इसका जो सही और करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि द और ए यहाँ पे आप फिल करोगे। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। आप भी साथ साथ में करते रहिए, आपके कितने सही हो रहे हैं आप भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और जो पहले की भी अपलोडेड वीडियोस है इंग्लिश की आप उनको भी देख सकते हो, रूल्स वाली या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जिसके हमने किए हैं आप उनको भी देख सकते हो। वो आप वीडियोस में जाके, जहाँ वीडियो में आपको उनका लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। फर्स्ट फर्स्ट क्लास का जीके की क्लासेस भी कंटिन्यूसली अपलोडेड होती हैं, रीजनिंग की भी डे वाइज डेज और मैथ की भी डे वाइज डेज अपलोडेड होती हैं। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। I am not dash wage earner, I am dash self employ man. इधर जो आपका सही और करेक्ट आंसर रहेगा option number B, I am not a wage earner, I am, I am a self employ man. Option number B, दोनों में ए ए का यूज किया जाएगा। The dash dash youngest boy has just started to going the school. इधर जो आपका सही और करेक्ट ARTICLE रहेगा ऑप्शन नंबर जो आपका सी दिया हुआ है, यानी कि द यंगेस्ट बॉय, क्योंकि सुपरलेटिव यहाँ पे डिस्कस कर रहा है, जहाँ पे भी सुपरलेटिव हो वहाँ पे ARTICLE द का यूज़ किया जाता है। हैज़ गोइंग टू स्कूल, क्योंकि स्कूल उसका प्राइमरी यूज़ है, जब भी प्राइमरी यूज़ हो वहाँ पे भी ओमिशन ऑफ ARTICLE होता है, कोई भी ARTICLE वहाँ पे यूज़ नहीं किया जाता, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी यानी कि द और नो ARTICLE इसका करेक्ट रहेगा। आप भी साथ साथ में बताते रहें आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, और आपके पहले जो कंप्लीट हुई सीरीज हमारी जीके की, या उधर जीके में भी आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं, या पूरा आप बता सकते हो। अगर आपके इसके रिकॉर्डिंग कोई सुजेशन हो, कोई डाउट हो, कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। During dash meal he talks about dash garden. इसका जो सही और करेक्ट आंसर रहेगा option number D, no ARTICLE, ठीक है, option number D, sorry no ARTICLE नहीं, द और द आएगा, ठीक है। ड्यूरिंग द मील, जब during the meal he talks about the garden, ठीक है, जहां पे दोनों डेफिनेट ARTICLE का यूज किया जाएगा। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ जो आपका 23 है, 23 क्वेश्चन में आप फिल करोगे dash man I met on the train told me dash rather unusual story. इसका जो सही आंसर रहेगा आपका option number D, option number आपका जो कौन से क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर आपका 23 क्वेश्चन का रहेगा friends option number A.
ठीक है, the man I met on the train told me a rather, ठीक है, told me a rather unusual story. Option number A the और ए आर्टिकल इस क्वेश्चन में आप फिल करोगे। चलिए फ्रेंड्स अगले क्वेश्चन की तरफ। Yesterday I saw dash one eye man crossing dash road. इसका जो सही आंसर रहेगा option number B is the correct answer, यानी कि Yesterday I saw a one eye man who crossing the road. Option number B is the correct answer. आप भी साथ साथ में बताते रहें आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। आपको जो इस पीडीएफ होगी इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको, वहाँ पे सारी जब आप टेलीग्राम को ज्वाइन करोगे फ्री ऑफ कॉस्ट सारी पीडीएफ मिलती रहेंगी। आज हमारा जो आर्टिकल है, आर्टिकल का लास्ट सेशन हम करेंगे, कल से हम नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ जाएंगे जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक होगा। चलिए इसका जो हमारा क्वेश्चन नेक्स्ट है, dash more one has dash more one wants. इधर जो आपका आर्टिकल नंबर सी यानी कि दोनों में दा दा का यूज किया जाएगा। The more one has the more one wants. Option number C is the correct answer. आप भी बताएं आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं और इनके आंसर की भी आपको साथ में मिल जाएगी। आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके सारी पीडीएफ वहां से डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको इसके रिकॉर्डिंग कोई डाउट कोई सुजेशन हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। इस चैनल में आपको jkssb class 4th रिगार्डिंग जो भी आपकी टेंथ जॉब्स है, टेंथ प्लस टू जॉब्स है, जहां पे भी इंग्लिश बेसिक हर एग्जाम्स में पूछी जाती है, आपके सारे एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल रहने वाली है। इस वीडियो में फ्रेंड्स बस इतना ही। अगर आपको इसके रिगार्डिंग कोई डाउट सुजेशन हो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए। अगर चैनल से फर्स्ट टाइम जुड़े हो तो चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर दें।